Hello friends, good evening, welcome to our channel. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे NEET 2019 Stray Round Vacancy क्या होती है। मॉपअप राउंड में भी आपका एडमिशन नहीं हुआ, कम नंबर वालों को क्या मिलेगा एडमिशन, आप कैसे कम नंबर लेने पर भी एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन आपको इन बातों का ध्यान रखना होगा जो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। और NEET 2019 से जुड़ी बहुत बड़ी खबर है फ्रेंड्स ये, अगर आपके कम नंबर हैं तो। उससे पहले आपको बताना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उसके बाद बेल के आइकन को जरूर दबा दें, ताकि हम जैसे भी कोई नई वीडियो डालें तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और आप उस वीडियो को देख पाओ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जानते हैं कि Stray Round Vacancy होती क्या है, जो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी होती है, इसके बारे में हम जानेंगे सबसे पहले। तो फ्रेंड्स, आप सभी जानते हैं ऑल इंडिया कोटा पर 15% सीटों पर जो है counselling होती है और 85% सीटों पर counselling होती है स्टेट कोटा के अंदर। तो फ्रेंड्स, जब स्टेट कोटा के अंदर फर्स्ट राउंड, सेकंड राउंड और उसके बाद मॉपअप राउंड की counselling हो जाती है, उसके बाद भी अगर आप रह जाते हैं और आपका एडमिशन नहीं होता है, किसी भी कॉलेज में मॉपअप राउंड में भी आपका एडमिशन नहीं हुआ, तो उसके बाद आपके बाद आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं बचता है और आप जो है नेक्स्ट ईयर के लिए तैयारी करते हैं, या फिर आप A I P V T, B M S, B H M S, B Y M S के अंदर जाने की ट्राई करते हैं। लेकिन अगर आप एम बी बी एस ही करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि मुझे भी एम बी बी एस कॉलेज के अंदर एडमिशन मिले, तो आपको Stray Round Vacancy के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो मानिए फ्रेंड्स, मॉपअप राउंड भी हो गया है और आपको जो है एडमिशन नहीं मिला है। तो मॉपअप राउंड होने के बाद भी फ्रेंड्स क्या होता है, कॉलेजेज में सीट खाली रह जाती है और उन सीट की भी अलग से counselling होती है। उसकी जो है ऑफिशियली कोई नोटिस नहीं आता है, ना ही वेबसाइट पर और ना ही कहीं और। उसके लिए जो है कॉलेज के बाहर ही नोटिस लगाए जाते हैं, या फिर आप जो है किसी भी कॉलेज से पर्सनल कॉन्टैक्ट कर करके उसकी Stray Round Vacancy counselling के बारे में जान सकते हैं। तो वो आपको बता देंगे, या फिर वहाँ पर जब आप कॉलेज में विजिट करोगे तो वहाँ पर बाहर नोटिस आपको मिल जाएगा। और Stray Round Vacancy के अंदर मोस्टली जो नियर बाई स्टूडेंट्स होते हैं वही हिस्सा लेते हैं, क्योंकि अन्य जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको इसकी जानकारी तक नहीं होती। और कुछ तो ये भी है कि जानते ही नहीं है Stray Round Vacancy होती क्या है। तो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, जैसे ही मॉपअप राउंड counselling खत्म हो जाती है और आपका एडमिशन नहीं होता है, तो उसके 15 से 20 दिन तक आपको कॉन्टैक्ट में रहना होगा। जिन जिन कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हैं वहाँ पर Stray Round Vacancy के लिए नोटिस लगेगा। आप जैसे ही उसकी जानकारी ले ले लेते हैं तो आपको उसी दिन वहाँ पर पहुँचना होगा जिस दिन आपकी counselling होगी Stray Round Vacancy की, और आपको सुबह रजिस्ट्रेशन करना होगा और दोपहर में ऑफलाइन मोड के थ्रू जितने भी स्टूडेंट्स वहाँ पर प्रेजेंट होंगे उनकी physical appearance की तरह counselling होगी। वहाँ पर physical appearance का मतलब है वहाँ पर अगर मान के चलो 10 स्टूडेंट्स प्रेजेंट है तो उसमें से 10 में से जो टॉप स्टूडेंट है उसका पहले एडमिशन होगा और उसके बाद भी कोई वैकेंट सीट है तो उसका नेक्स्ट होगा। तो उन 10 में ही देखा जाएगा, इसमें जो है ये नहीं देखा जाएगा कि किसके कितने ज़्यादा हैं किसके कितने कम हैं। तो उसमें जो टॉप 10 हैं वहाँ पर जो प्रेजेंट है उनमें से ही जो है ऑर्डर वाइज निकाल लिए जाएंगे स्टूडेंट्स, और जितने वैकेंट सीट है उसके अकॉर्डिंग वहाँ पर एडमिशन हो जाएगा। तो इसमें ये नहीं है कि कट ऑफ कितना जाएगा कितना नहीं, वहाँ पर जो स्टूडेंट प्रेजेंट होंगे उनके नंबर के अकॉर्डिंग जो है वहाँ पर कम नंबर वालों का भी हो जाता है, और अगर वहाँ पर ज़्यादा नंबर वाले बच्चे पहुँचे हुए हैं तो क्या पता वहाँ पर ज़्यादा लिस्ट जाए। लेकिन फ्रेंड्स, आपका वहाँ पर जो है एडमिशन लेने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं, चाहे आपके कम नंबर ही क्यों ना हो। तो आप अगर पर्सनल इन्फॉर्मेशन रखते हैं उनकी तो आप जो है ज़रूर एडमिशन ले पाएंगे। और फ्रेंड्स, कुछ जहाँ तक मेरे को जो है जानकारी मिली, मैं आपको जानकारी मेरे चैनल के थ्रू देने की कोशिश करूँगा। तो आप जो है मेरे चैनल से जुड़े रहें और बेल के बटन को जरूर दबा के रखें, ताकि जैसे भी मैं नई वीडियो अपलोड करूंगा तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाया करेगा और आप उस वीडियो को देख पाया करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की बड़ी खबर, जिसके कारण आप जो है एमबीबीएस का सपना अपना साकार कर सकते हैं और आपको नेक्स्ट ईयर के लिए वेट शायद ना करना पड़े अगर आप पूरी की पूरी पर्सनल इन्फॉर्मेशन किसी भी कॉलेज की रखती हैं तो। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching our video. For more video like and subscribe our channel. Thank you.